हेलो नमस्कार दोस्तों, SARKARI JOB GYAN के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे सीधी भर्ती 2021 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अब तक की सबसे बड़ी भर्ती निकाली गई है रेलवे के अंदर काफ़ी सालों के बाद में। सो टीसी एंड TTE के फाइनली पदों पर वैकेंसीज निकल गई हैं। साथ ही में दोस्तों 10वीं और 12वीं पास कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही बड़े स्तर पर ये वैकेंसीज हैं। ऑल इंडिया की जॉब से फ्रेंड्स, ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक से जरूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको टीसी एंड TTE भर्ती की बड़ी अपडेट देने वाला हूं। साथ ही में इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि यहां पर आपकी एज लिमिट क्या रखी जाएगी, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा जाएगा, कब से कब तक आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा एंड आपको यहाँ पर जो पर मंथ पे स्केल दिया जाएगा, जो आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी वो कितनी दी जाएगी, इन सभी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। सो फ्रेंड्स प्लीज़ यार वीडियो को लाइक तक जरूर देखिएगा। साथ ही में आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस भर्ती से संबंधित पल पल की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को जरूर दबा लें। एंड साथ ही में फ्रेंड्स वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को
उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को जरूर दबा लें ताकि आगे की आने वाली सभी अपडेट्स आपको आ, सबसे पहले मिल सके। एंड फ्रेंड नीचे कमेंट बॉक्स में आप अपने स्टेट का नाम और अपना नाम लिखना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपके स्टेट की वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन भी आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। सो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर। एंड यहाँ पर हम बात करने वाले हैं railway TTE भर्ती 2021 योग्यता, age limit, online form, apply date and last date के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ऑर्गेनाइजेशन नेम के बारे में बात कर लें तो इंडियन रेलवे जो भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड की तरफ से वैकेंसीज रखी गई हैं। कंडक्टिंग बोर्ड की बात कर ले तो RRC and RRB railway recruitment board and cell की तरफ से वैकेंसीज कंडक्ट करवाई जाएंगी। नेम ऑफ द पोस्ट की बात कर लें तो ट्रेवल टिकट एग्जामिनर TTE के पदों पर ये वैकेंसीज रखी गई हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 2500 पदों पर वेरियस पदों पर ये वैकेंसीज रखी गई हैं। 2500 पदों पर ये वैकेंसीज रखी गई हैं। किस तरीके से आप अप्लाई कर पाएंगे, अप्लाई मोड की बात करें तो आप इनके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम नेम की बात कर लें तो फ्रेंड्स रेलवे जॉब नोटिफिकेशन 2021 का PDF लिंक आप आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप इसके लिए अप्लाई कर जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। जॉब लोकेशन आपकी एनीवेयर इन इंडिया रहेगी। ऑल ओवर इंडिया में आपको कहीं पर भी जॉब दी जा सकती है एंड ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इस पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जॉब लोकेशन की बात कर लें तो एनीवेयर इन इंडिया रहेगी। एडवर्टाइजमेंट जो नंबर रहेगा वो सीजनल 2021 रहेगा। साथ ही में पोस्ट कैटेगरी की बात कर लें तो रेलवे की तरफ से वैकेंसीज रखी गई हैं। अप्लाई डेट की बात कर लें तो दोस्तों सीजनल वैकेंसीज हैं 2021-22 की। साथ ही में लास्ट डेट भी आपकी जो है 30 डेज रहेगा। जो आपकी आपके जो आपका नोटिफिकेशन रिलीज किया जाएगा उससे 30 डेज आपकी लास्ट डेट रहेगी। जी हाँ दोस्तों, सीजनल वैकेंसीज रखी गई हैं सेशन 2021 और 22 में जो है आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम मोड की अगर बात कर लें तो ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सीबीटी के आधार पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। एंड इसी के साथ में ऑफिशियल वेबसाइट की बात कर लें तो दोस्तों आपको जो है W W W dot Indian railways Dot G O V dot in पर जाकर के आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जो है आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। अभी बात करते हैं दोस्तों एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कितने पदों पर ये वैकेंसीज रखी गई हैं। तो टेंथ और ट्वेल्थ पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लें तो ग्रेजुएट कैंडिडेट भी इस पद के लिए अप्लाई कर पाएंगे। टोटल 2500 पदों पर ये वैकेंसीज रखी गई हैं। एज लिमिट की बात कर लें तो मिनिमम 18 साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे एंड मैक्सिमम 35 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। 1 जनवरी 2021 तक आपकी जो है एज को काउंट किया जाएगा एंड गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार जो आपको एज में छूट दी जाती है ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी को, वो छूट भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। अब साथ ही में हम बात कर लें सैलरी स्लिप के बारे में या फिर पे स्केल और पेमेंट डेट डिटेल के बारे में, तो दोस्तों पे स्केल आपको बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये दिया जाएगा। साथ ही में प्लस ग्रेड पे आपका रहेगा उन्नीस सौ रुपये एंड railway TTE की बेसिक जो सैलरी रहेगी वो पंद्रह हज़ार रुपये की रहेगी and after joining plus allowance मिल करके आपको छत्तीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको जॉब जो है सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। मतलब कि आपकी जो इन हैंड सैलरी रहेगी वो छत्तीस हज़ार रुपये आपको जो है इन हैंड सैलरी मिलेगी। साथ ही में एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लें तो जनरल ओबीसी कैटेगरी से पाँच सौ रुपये, S C S T P H category से दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस ली जाएगी। ऑल कैटेगरी फीमेल कैंडिडेट से दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस ली जाएगी। साथ ही में दोस्तों अगर हम बात कर लें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद में मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा एंड डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, इन तीन जो है स्टेज के आधार पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। इसी के साथ में कौन कौन से जो है आरआरबी जोन से वैकेंसीज निकली गई हैं तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, अहमदाबाद, अजमेर, इलाहाबाद, बेंगलोर, भोपाल एंड इसी के साथ में दोस्तों भुवनेश्वर जोन, बिलासपुर जोन, चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी एंड जम्मू के जोन से भी ये वैकेंसीज हैं। साथ ही में जो है कोलकाता, मालदा, मुंबई, मुजफ्फरपुर एंड पटना, रांची, सिकंदराबाद एंड इसी के साथ में सिलीगुड़ी और त्रिवेंद्रम से ये वैकेंसीज रखी गई हैं। लगभग लगभग सभी जोन से वैकेंसीज निकाली गई हैं। साथ ही में दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लें तो जो जो है आपकी इंपॉर्टेंट डेट रहेगी वो दस दिन पहले आपको जो है इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। उसके लिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आगे आने वाली सभी अपडेट्स आपको मिलती रहे। इसी के साथ में किस तरीके से आप अप्लाई कर पाएंगे तो फ्रेंड्स आपको रेलवे रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। उसके बाद में आपको जो है इसका नोटिफिकेशन वहां से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा इन सभी चीज़ के, तो आप वहाँ से जाकर के इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड अपनी जो है एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पर फिल करना है जिसमें आपको name, D O B, email I D, mobile number, address वगैरह सब कुछ डालना है। साथ ही में आपको अपनी पासपोर्ट साइज फोटो डालनी होगी एंड सिग्नेचर डालनी होगी एंड ऑल डॉक्यूमेंट्स जो है फिल करने के बाद में आपको फाइनली सबमिट करना है और अपनी एप्लीकेशन फीस यहाँ पर सबमिट कर देनी है। सो फ्रेंड्स अगर हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट लिंक्स के बारे में तो apply online for RRB T जॉब के लिए। एंड ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है TTE भर्ती के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जहां से आप इनके लिए डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। एंड इनके लिए जो है आप इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की टॉप लेटेस्ट बड़ी भर्ती। वीडियो कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही में फ्रेंड्स, वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबा लें, ताकि आगे आने वाली सभी लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। सो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।